Hello everyone, welcome to Lucky Education. और आज हम देखेंगे लेक्चर नंबर फोर में रेलवे ट्रांसपोर्टेशन के बारे में देखेंगे। अब तक हमने रोड ट्रांसपोर्टेशन के बारे में देखा था, तो रेलवे में I am sure आप सभी लोगों ने ज़्यादातर सफ़र किया होगा, कभी ना कभी तो लाइफ में किया ही होगा। तो रेलवे के बारे में हम जानेंगे, रेलवे की शुरुआत कब हुई थी। और आपको पता है लॉन्ग डिस्टेंस में अगर हमें जाना है, बहुत लंबी दूरी तक अगर जाना है और सामान आपका बहुत ज़्यादा बल्क में अगर आपके पास सामान है तो उसके लिए हम प्रीफर करते हैं रेलवे का प्रीफर करते हैं। भारतीय रेलवे जो है बेटा, इंडियन रेलवे जो है इंडियन इकोनॉमी की एक प्रकार से आप कह सकते हो रीढ़ की हड्डी है। लाखों पैसेंजर मतलब डे टू डे आपको देखने को मिलेगा, इधर से उधर भारतीय रेलवे ले जाती है। पहले रेलवे आपको देखा होगा कोयले वाली ट्रेन चलती थी, कोल से ऑपरेटेड होती थी। फिर आपने देखा होगा डीजल वाली ट्रेन चलती थी, और अब ऐसी ट्रेन चलती है जो मतलब इलेक्ट्रिसिटी वाली है, इलेक्ट्रिक ट्रेन हैं। ये स्टार्टिंग वाली ट्रेन ट्रेन है कोयले वाली है ना। तो ऐसे फ़ोटो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो इंडियन Railways, तो पहली बात तो ये चीज़ ध्यान रखना, रेलवे के थ्रू हम क्या कर सकते हैं। एक तो आपने ऐसी ट्रेन देखी होंगी और एक ट्रेन आपने ऐसी देखी होंगी। एक में तो आपने देखा होगा पैसेंजर जाते हैं, सवारी गाड़ी जिसको हम बोलते हैं। एक में ऐसी गाड़ी देखी होंगी जिसमें बहुत सारे इसमें डिब्बे होते हैं, इनको हम बोलते हैं माल गाड़ी, अंग्रेजी में इसको बोलते हैं फ्राइट ट्रेन। क्या बोलते हैं? Freight train. तो भाई साहब ध्यान रखना, इंडियन जो रेलवे है वो दोनों प्रकार के मतलब चीज़ों का ट्रांसपोर्टेशन करता है। एक तो मतलब पैसेंजर्स का ट्रांसपोर्टेशन करता है, दूसरा फ्राइट, फ्राइट का मतलब है गुड्स का भी ट्रांसपोर्टेशन करता है। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा कमाई होती है इससे हमारी। आपने देखा होगा जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं हमारी, बड़ी बड़ी जो इंडस्ट्रीज हैं, उनके लिए रॉ मटेरियल एक जगह से दूसरी जगह लाने ले जाने में भी किसका रोल है, और इंडियन रेलवे का है। साथ के साथ में जो फिनिश प्रोडक्ट है उनको भी एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में भी किसका रोल है, इंडियन रेलवे का रोल है। प्लस एग्रीकल्चर में बहुत सारा सामान आता है, फर्टिलाइजर्स आते हैं, वीट को अगर एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करना है वहाँ भी कौन काम आती है, रेलवे काम आती है। कोविड नाइन्टीन के दौरान आपने देखा होगा जो ऑक्सीजन की सप्लाई करी थी सिलेंडर्स की, वो भी जनरली किसके थ्रू की गई थी, रेलवे के द्वारा की गई। तो रेलवे मतलब हर जगह इसका यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। आपने कई बार देखा होगा आर्मी की पूरी की पूरी जो टुकड़ी होती है वो रेलवे के थ्रू एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करते हैं। तो ये ले जाते हैं बल्कि वेट को, बल्कि मतलब बहुत ज़्यादा जो वेट होता है उसको लॉन्ग डिस्टेंस तक ले जाने के लिए रेलवे का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। ये डेटा खैर पूछा तो नहीं जाएगा, बट एक नॉलेज के लिए आप ध्यान रखना, इंडियन रेलवे का जो नेटवर्क है ये फैला हुआ है sixty eight thousand four hundred forty two kilometre में फैला हुआ है। तो यहाँ पर एक टेबल दे रखी है अपनी बुक में, इस टेबल को आप थोड़ा गौर कर सकते हैं। इंडिया रेलवे ट्रैक, इंडिया का जो रेलवे ट्रैक है, तीन प्रकार की हमारी रेलवे लाइन्स हैं। देखो एक तो रेलवे लाइन होती है, ये जो पटरी होती है ना, इसी को हम बोलते हैं रेल, और पटरी पे चलती है गाड़ी, है ना, ध्यान रखना। तो इन्हीं को रेल बोल देते हैं, जो पटरी होती है इन्हीं को क्या बोल देते हैं, रेल। तो ऐसे तीन प्रकार की रेल आ, मतलब यहाँ पे मतलब पटरियों का मतलब इंडिया में आपको देखने को मिलेंगे तीन प्रकार की गेज है, गेज बोलते हैं। दो पटरियों के बीच में अगर डिस्टेंस मान लो 1.6 मीटर है, ध्यान रखना है, दो पटरियों के बीच में अगर डिस्टेंस मान लो कितना है 1.6 मीटर है तो इसको हम बोलते हैं ब्रॉड गेज। अगर दो पटरियों के बीच में ऐसे डिस्टेंस एक मीटर है तो इसको हम बोलते हैं मीटर गेज। और दो पटरियों के बीच में डिस्टेंस अगर मान लो पॉइंट सेवन है या पॉइंट सिक्स है तो इसको हम बोलते हैं नैरो गेज। तो तीनों प्रकार की गेज हमारे भारत में प्रचलित हैं। ज़्यादातर आपको देखने को मिलेंगी ब्रॉड गेज वाली ट्रेन से देखने को मिलेंगी, बहुत ज़्यादा मतलब आ, इसका एक्सपेंशन है। आप देखो आ, लगभग सिक्सटी थ्री थाउजेंड, लगभग लगभग हम बता रहे हैं सिक्सटी थ्री थाउजेंड किलोमीटर जो ट्रैक है वो कैसा है, ब्रॉड गेज वाला है। मीटर गेज वाला ओनली थर्टी टू हंड्रेड किलोमीटर और नैरो गेज वाला तो बहुत ही कम है वन सेवन फाइव वन। जो आपके हिमालय वाले रीजन है, हिली एरियाज है, वहाँ पर ज़्यादा लंबी मतलब ज़्यादा डिस्टेंस जो है पटरी के बीच में ज़्यादा नहीं होती है, कम होती है, क्योंकि हिमालय वाले जो है हिली एरिया जो वहाँ पर उनका खुदाई करनी पड़ती है तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है, इसलिए वहाँ पर बहुत पतले पतले से रास्ते बनाए जाते हैं और वहाँ पर नैरो गेज का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तो ये जस्ट एक आइडिया के लिए, ज़्यादा कुछ इसमें करना नहीं है अपने को। खैर, इंडियन रेलवे जो है बहुत प्रकार की एक्टिविटीज़ में हेल्प करती है, कई सारी एक्टिविटीज़ इसके द्वारा कैरी आउट की जाती हैं। पहली बात तो बिजनेस में हेल्प करती है। साइट सीइंग, पर्यटन, साइट सीइंग का मतलब क्या होता है, पर्यटन के लिए कई सारी ट्रेन तो स्पेशली आपने देखा होगा सिर्फ और सिर्फ टूरिज्म के पर्सपेक्टिव से चला रखी हैं। पिलग्रिमेज आपने देखा होगा बहुत सारे भारत में तीर्थ स्थल हैं, तो उन तीर्थ स्थलों को कनेक्ट करने के लिए भी इंडियन रेलवे बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। साथ के साथ में गुड्स को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए भी इंडियन रेलवे का इस्तेमाल किया जाता है। ये ऐसी ट्रेन हैं जो मतलब टूरिज्म के लिए स्पेशली यूज की जाती हैं। तो भारतीय रेलवे ने टूरिज्म के लिए स्पेशल ट्रेन चला रखी है, ध्यान रखना। ये मालगाड़ी दिखा रखी है, ये देख रहे हो यहाँ पे मालगाड़ी जब किसी जगह पर रुकती है तो ये जो ट्रक्स होते हैं यहाँ से सामान को भर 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 के कहाँ ले जाते हैं, मार्केट में ले जाते हैं और मार्केट से हम लोग डायरेक्टली परचेज कर लेते हैं। तो इंडियन रेलवे भारतीय इकोनॉमी का, हम कह सकते हैं इंडिया की जो इकोनॉमी है उसको बांध के रखती है और साथ के साथ में हमारे देश का जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है उसको डेवलप करने में बहुत बड़ा रोल है इंडियन रेलवे का। और इंडियन रेलवे की वजह से हमारी इंडस्ट्री भी डेवलप हो रही है, इंडियन रेलवे की वजह से हमारा एग्रीकल्चर भी डेवलप हो रहा है। इंडस्ट्री के लिए जो रॉ मटेरियल लाने ले जाने का काम कौन करती है, रेलवे करती है। ध्यान रखना इंडस्ट्री क्या होती है, इंडस्ट्री एक ऐसा ज्योग्राफिकल एरिया है जहाँ पर रॉ मटेरियल को किसमें कनेक्ट कन्वर्ट किया जा रहा है, फिनिश प्रोडक्ट में कन्वर्ट किया जा रहा है। तो सोचो रॉ मटेरियल इंडस्ट्री तक पहुंचाने का काम जनरली, हालांकि रोड से भी रॉ मटेरियल जा सकता है, मगर बहुत ज़्यादा रॉ मटेरियल है तो उसको हम रेलवे के थ्रू ले जाते हैं। प्लस फिनिश प्रोडक्ट को लॉन्ग डिस्टेंस तक ले जाने के लिए भी किसका यूज होता है, रेलवे का। ऐसे ही एग्रीकल्चर के बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, उसके लिए भी हम किसका इस्तेमाल करते हैं, रेलवे का इस्तेमाल करते हैं। तो इंडियन रेलवे, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। इंडियन रेलवे जो है लार्जेस्ट पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है कंट्री का, सबसे बड़ा पब्लिक अंडर सेक्टर अंडरटेकिंग है। पब्लिक सेक्टर का मतलब है सरकारी मतलब कंपनी है जो बहुत सारे लोगों को क्या प्रोवाइड कराती है, जॉब्स प्रोवाइड कराती है, प्लस इकोनॉमी में तो इनका रोल बहुत है। प्लस यहाँ पे एक चीज़, एक नंबर का क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि भारत में सबसे पहले ट्रेन कब चली। तो ध्यान रखना इंडिया में जो पहली ट्रेन चली थी वो चली थी मुंबई से थाने 1853 में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिया में सबसे पहले रेलवे कब स्टार्ट हुई थी, तो ये स्टार्ट हुई थी 1853 में। कहाँ से कहाँ तक, मुंबई से थाने के बीच में। तो ये मान लो मुंबई हो गया, ये थाने हो गया, और इनके बीच में डिस्टेंस थी 34 किलोमीटर, 3-4 किलोमीटर ऐसे याद कर रख लेना।
तो मुंबई से थाने के बीच में पहली ट्रेन चली थी, कब चली थी? 1853 में चली थी, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखना। कितनी डिस्टेंस है? 34 किलोमीटर। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है, ध्यान रखना। अब इंडियन रेलवे को एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के आधार पर 16 जोन्स में डिवाइड कर रखा है। आपने देखा होगा उत्तर रेलवे, पश्चिम रेलवे, दक्षिण रेलवे, ऐसे करके दिखा रखे हैं। आपने कई बार रेलवे पर अगर देखा हो तो ऐसे लिखा रहता है उत्तर रेलवे, पश्चिम पश्चिम रेलवे, पूरब रेलवे, दक्षिण रेलवे, सेंट्रल मध्य रेलवे, ऐसे करके मतलब 16 जोन्स में इंडियन रेलवे को डिवाइड कर रखा है। एक नंबर में पूछा जा सकता है। तीन टाइप की गेजें मैंने बताया था, पटरियों के बीच में अगर 1.6 मीटर डिस्टेंस है तो ब्रॉड गेज, पटरियों के बीच में 1 मीटर डिस्टेंस है तो मीटर गेज, पटरियों के बीच में 0.6 या 0.7 डिस्टेंस है तो उसको हम बोलते हैं नैरो गेज। तो तीन प्रकार की गेज भारत में प्रचलित है, जिसमें सबसे ज़्यादा ब्रॉड गेज का इस्तेमाल किया जाता है। अब देखो क्वेश्चन बनता है कि इंडियन रेलवे के सामने क्या क्या चैलेंजेज है। ये तो हमने एक जनरल ओवरव्यू देखा। अब चैलेंजेज क्या क्या हैं भारतीय रेलवे के सामने, तो चैलेंजेज भी बहुत सारे हैं। आप सोचो कि जो हिली एरियाज है, देख रहे हो यहाँ पे, ये पूरा हिल है, इसमें बीच में टनल बना के और फिर यहाँ पे पुल बनाया, तब जाके यहाँ से रेलवे आ रही है। तो सोचो जब यहाँ पे पहली बार खुदाई की गई होगी कितना डिफिकल्ट रहा होगा। तो पहली बात तो ये है कि जो हिली एरियाज हैं स्पेशली पेनिनसुलर इंडिया में, पेनिनसुलर इंडिया का मतलब क्या है, भारत का जो नीचे वाला हिस्सा है इसको हम क्या बोलते हैं, पेनिनसुलर इंडिया बोलते हैं। तो पेनिनसुलर इंडिया के जो हिली एरियाज है वहाँ पर रेलवे लाइन बिछाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है और साथ ही साथ में इन इन रेलवे लाइंस को गुजरना पड़ता है हिल्स से, गैप से, टनल से, इनसे गुजरना पड़ता है, तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी आती है। यहाँ पे आप देख सकते हो कितना डिफिकल्ट है ऐसे एरिया में शुरू शुरू में जब रेलवे लाइन बनाई गई होगी तो कितना डिफिकल्ट रहा होगा। साथ के साथ में हिमालय रीजन में भी बहुत ज़्यादा समस्या आती है, क्योंकि पहली बात तो हिमालय रीजन में अनफेवरेबल कंडीशन है। यहाँ पर रेलवे लाइन, अब यार हिमालय रीजन में भी हिली एरियाज है, हिली एरियाज में रेलवे ट्रैक बिछाना बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, क्योंकि वहाँ पर जो ज़मीन है कैसी होती है, ऊबड़ खाबड़ होती है, डिफिकल्ट टेरेन होता है, रग्ड टेरेन होता है। साथ के साथ में कहीं पर ऊँचा कहीं पर नीचा, ऐसे करके पॉपुलेशन भी यहाँ पर कम रहती है, तो यहाँ पे इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज भी कम है, तो इस एरिया में भी दिक्कत है, हिमालय रीजन वाले और जो रीजन है यहाँ पर भी दिक्कत आती है। साथ के साथ में आपको देखने को मिलेगा बहुत सारी रिवर्स होती हैं, जब रेलवे लाइन हम बिछाते हैं तो बीच में कई बार रिवर्स आ जाती हैं। अब इन रिवर्स में क्या बनाना पड़ता है, ब्रिज बनाना पड़ता है। तो सोचो रिवर्स में ब्रिज बनाना कितना ज़्यादा डिफिकल्ट है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। तो साथ ही साथ में ध्यान रखना, कई बार इंडिया में बहुत सारी रिवर्स हैं, रेलवे को रिवर्स से क्रॉस करना पड़ता है, तो वहाँ पर ब्रिज बनाना पड़ता है, तो इसमें भी बहुत ज़्यादा खर्चा आता है, पैसा लगता है। यहाँ पीछे भी देख सकते हो, यहाँ भी ब्रिज है, यहाँ भी ब्रिज है। तो देखने में तो बड़ा सुंदर लग रहा है, पर जिसने बनवाया बनाया होगा उस समय पर कितना डिफ़िकल्टी आई होगी। साथ के साथ में कई बार आपने देखा होगा ये डेजर्ट वाला सीन दिखा रखा है मैंने यहाँ पे, डेजर्ट मतलब थार डेजर्ट है, यहाँ से इंडियन रेलवे गुजर रही है, तो ये भी बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है रेलवे लाइन बिछाना। कहाँ पर? सैंडी प्लेन, वेस्टर्न राजस्थान में सैंडी प्लेन है, वेस्टर्न राजस्थान आपको पता है यहाँ पर थार डेजर्ट पाया जाता है भारत का, है ना।
स्वैम्प्स, स्वैम्प्स मतलब दलदल वाला इलाका किसका, गुजरात का। Forested tract of Madhya Pradesh, Madhya Pradesh का फॉरेस्ट वाला इलाका है, तो वहाँ से अगर रेलवे लाइन बिछानी है तो उनको कट करना पड़ता है फॉरेस्ट को। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, यहाँ पे फॉरेस्ट वाले एरिया से होके गुजरना पड़ता है। तो यहाँ पर रेलवे लाइन बिछाने में इनिशियली बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। कई बार तो ऐसा देखने को मिलता है कि जो रेलवे का ट्रैक होता है वो डूब जाता है, पानी में डूब जाता है, ये भी समस्या आती है कई जगह पर। और इंडियन रेलवे की एक समस्या हो रही है कि यार शुरू शुरू में जब इसको मतलब आपको पता है रोड बनाना बड़ा आसान होता है, ठीक है, इतना ज़्यादा दिक्कत नहीं आती, आती है पर इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। मगर यहाँ पे तो पहले आपको पता है पहले रोड, रोड क्लियर करना पड़ेगा, गिट्टी डालनी पड़ेगी, फिर ट्रैक बिछाना पड़ेगा। तो शुरू शुरू में जो कॉस्ट होती है ना, फिर आपको देखने को मिलेगा प्लेटफॉर्म बनाने पड़ते हैं, जगह जगह पर स्टेशन बनाने पड़ते हैं। तो इनिशियल कॉस्ट जो होती है रेलवे की बहुत ज़्यादा होती है, ये भी एक इसके सामने समस्या है। अब प्रॉब्लम्स बिफोर इंडियन Railways, कुछ और भी समस्याएं भारतीय रेलवे के सामने। ये तो हमने देखे चैलेंजेस क्या हैं, रेलवे जब आप मतलब लाइन बिछाओगे तो उसको क्या क्या चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं। अब एग्जिस्टिंग प्रॉब्लम क्या है, चलो वो तो खैर हमने देख ली, रेलवे लाइन बना दी, रेलवे चलने लग गई, ठीक है बना दिया, प्रॉब्लम झेलनी। अब चलती हुई ट्रेनों के साथ क्या क्या समस्याएं हैं, ट्रेन चल रही है अभी प्रेजेंट में क्या देखने को मिलेगा। आपने देखा होगा बहुत सारे पैसेंजर बिना टिकट के ट्रैवल करते हैं, आपने देखा होगा I am sure. और उसको चेक करने के लिए आपने देखा होगा ट्रेन में एक व्यक्ति रहता है टीटी, वो उनकी टिकट चेक करते हैं। तो बहुत सारे लोग जब बिना टिकट के अगर जर्नी करेंगे तो सीधी बात है घाटा किसका होगा, इंडियन रेलवे को घाटा होगा, लॉस होगा। दूसरा, कई बार हमने देखा है कि रेलवे की बहुत सारी प्रॉपर्टी को चोरी कर लिया जाता है। बहुत सारे लोग होते हैं रेलवे से पता चला नल की ठोंटी खोल के ले आए या कुछ और सामान चोरी कर लिया, रेलवे ट्रैक से कुछ सामान उठा के ले आए। कुछ लोग मतलब ऐसे ही प्रॉपर्टी को डैमेज भी कर देते हैं। आप देखना कभी ट्रेन में जाएं तो बहुत सारी चीज़ें तोड़ फोड़ कर देते हैं, मतलब ऐसा समझते हैं कि भाई अपनी तो है ही नहीं। कई बार ये भी चीज़ भी गलत है, अपनी चीज़ें हमारी सरकारी चीज़ें हमारी पैसे से ये सारी चीज़ चल रही है, हम टैक्स पे कर रहे हैं, सरकार उसी टैक्स का यूज़ करके इन सब चीज़ों को बना रही है। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, रेलवे की प्रॉपर्टी को डैमेज कर देते हैं, रेलवे की प्रॉपर्टी की चोरी कर लेते हैं, ये भी एक समस्या है। फिर कई बार आपने ये भी देखा होगा कि चलती हुई ट्रेन को बीच बीच में रोक दिया जाता है, चैन पुलिंग कर देते हैं, आपने देखा होगा है ना। कट आप ट्रेन में आपने देखा होगा एक चैन चलती रहती है, अगर इमरजेंसी कंडीशन हो तो उस चैन को पुल करना चाहिए। मगर बहुत सारे लोग होते हैं अपने गांव आया बीच में <laughs> चैन पुलिंग कर दी और उतर गए वहाँ से। तो ये इससे क्या होता है, रेलवे का जो शेड्यूल है वो गड़बड़ हो जाता है, ट्रेन क्या है फिर लेट पहुँचती है। तो ये भी एक बड़ी समस्या है कि भारत में जो लोग हैं वो क्या कर देते हैं, ट्रेन को रोक देते हैं, चैन पुलिंग कर देते हैं अननेसेसरी। इससे क्या होता है, रेलवे को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। ठीक है, तो इंडियन रेलवे के बारे में बस इतना ही। Thank you, thank you so much, keep learning, keep enjoying and God bless you all.